That's my best friend. That's my best friend.
Hello guys, कैसे हो सभी? स्वागत है सभी का हमारे चैनल Casual gaming की एक बिल्कुल नई वीडियो में। गाइस आज की वीडियो में बताने वाला आपको titan scar incubator के बारे में कब तक हमें वापस देखने को मिल पाएगा, इसकी डेट क्या होने वाली है। और इस इंक्यूबेटर से याद आएगा इसकी कल हम लोग गिव अवे करने वाले हैं titan scar के कोड्स का, और बिल्कुल फेयर गिव अवे होने वाला है यार, तो जरूर ज्वाइन कर लेना। और हाँ, लाइव स्ट्रीम ही होगी, कब तक होगी वो मैं आपको कल की वीडियो में या फिर कम्युनिटी में बता दूंगा। lucky draw 3.0 event की बात करेंगे गाइस, ये इवेंट हमें कब तक देखने को मिल सकता है, इसमें आपको कैसे क्रिमिनल बंडल बिल्कुल फ्री का मिल पाएगा, ब्लू फ्लेम ए के गाइस आपको कैसे इवॉल्व करनी होगी, कैसे आपको ये रेड क्रिस्टल स्टोन मिलेगा, कहाँ कहाँ मिलेगा और कब ये ए हमारी गेम में आने वाली है, ये भी बताएंगे। नेक्स्ट टॉप अप इवेंट की बात करेंगे, बताएंगे गाइस बूया हैट के बारे में, मेल और फीमेल की एक बिल्कुल नया booyah day का आइटम हमें देखने को मिलने वाला है, अभी फ्री का भी मिल सकता है, तो उसकी भी बात करेंगे गाइस। कॉल बैक इवेंट आपको बताने वाला है गाइस, कॉल बैक इवेंट हमारा कब तक हमें देखने को मिल सकता है, इसमें क्या रिवॉर्ड आपको मिलने वाला है। और ट्रेंडी उथोपिया नाम का गाइस मेल और फीमेल का एक बंडल आ रहा है, free fire कॉन्टिनेंटल सीरीज की ही थीम पे बेस्ड है ये। और सीरीज़ यार ऐसी वैसी सीरीज़ नहीं है, एशिया की जितने भी कंट्रीज़ हैं एशिया के अंदर, यानी हमारे कॉन्टिनेंट में, वो कंट्रीज़ में जहाँ जहाँ free fire चलता है गाइस, वो कंट्रीज़ एक साथ क्लैश करेंगी और फिर यार एक free fire का बहुत ही बड़ा टूर्नामेंट हमें देखने को मिलने वाला है। और इसकी डेट जो थी वो 25 अक्टूबर ही दी गई थी, तो देखते हैं यार कब तक हमें ये देखने को मिलता है। फिलहाल guys FFCS event हमारा काफ़ी जल्द हमें देखने को मिलेगा, इसमें आपको ये दोनों मेल और फीमेल के बंडल देखने को मिलने वाला है, इनकी भी बात करेंगे। तो वीडियो को यार एंड तक ज़रूर देखना। और हाँ गाइज, एक लाइक ज़रूर चिपका जाना यार, लाइक मारने में यार आपको 2-3 सेकंड ज़्यादा लगेगा नहीं, तो आलस मत करो, आप भी जाओ और लाइक मार दो गाइज। और अगर सब्सक्राइब करते हो, वीडियो पसंद आती है तो, जो नहीं करते कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर करते हो गाइज तो बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि नोटिफिकेशन आपको हमारी हर वीडियो का सबसे पहले आ जाए। सबसे पहले गाइस आपको दिखा देते हैं ये बंडल यार, काफ़ी यूट्यूबर्स ने बताया कि ये बंडल हमें देखने को मिल सकता है, बट गाइस मेरे हिसाब से ये बंडल आपको देखने को नहीं मिलने वाला। ये जैक नाम का बंडल गाइस मुझे फ़ैन मेड लग रहा है, क्योंकि इसका कोई भी ऑफिशियल लीक हमें अभी तक नहीं मिला। हो सकता है free fire वाले अलग से निकाल दे, कोई भरोसा नहीं यार इनका, लेकिन अब भी गरेना ने ऑफिशियल लीक्स नहीं दिए तो मुझे नहीं लगता ये बिल्कुल भी यार सही बंडल है। देखने में भी यार अजीब सा लग रहा है, हैलोवीन के टाइम पर देखने को ज़रूर मिल सकता है, लेकिन अभी पक्का नहीं हुआ है, तो यही मान के चलो कि ये बंडल अब भी हमें देखने को नहीं मिलने वाला किसी भी इवेंट में। और ये फ़ैन मेड ही है यार जहाँ तक मुझे लग रहा है, बाकी आप लोग बताना आपको क्या लग रहा है गाइस, क्योंकि कुछ यूट्यूबर यार डाउट क्रिएट कर देते हैं लोगों के मन में, बट ऐसा कुछ भी नहीं है गाइस, ये हमें शायद ही देखने को मिले। बता दो गाइस आपको नेक्स्ट टॉप अप इवेंट के बारे में दो चीज़ें गाइस आपको देखने को मिल सकती हैं इस बार। एक्चुअली मिलनी तो तीन चाहिए, लेकिन हाँ तीनों में जो एक चीज़ थी वो मैंने आपको पहले बता दी, free fire का जो बोनस रिवॉर्ड इवेंट है वो मैंने आपको बता दिया। दो चीज़ें जो नहीं बताई जो आ सकती हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
एक होगा गाइज ये रॉकी का पेट गाइज, ये रॉकी पेट हमें काफ़ी जल्द देखने को मिलने वाला है। मैंने आपको बताया था यार, ये एक हफ्ता पहले ही बताया था मैंने। और free fire यार इंडिया ऑफिशियल ने इसका लीक भी दिया था, अभी कुछ दिन पहले ही दिया था। तो ये दोबारा हमें गाइज एक बार और एक वीडियो देखने को मिली है, तो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। और रॉकी पेट हमें यार काफ़ी जल्द देखने को मिल सकता है आने वाले टॉपअप इवेंट पे। जो हमारा नेक्स्ट टॉपअप इवेंट होगा गाइज, उसी के अंदर हमें ये रॉकी का पेट और उसकी स्किन और उसके साथ साथ गाइज इमोट भी दे सकते हैं free fire वाले। देखते हैं क्या देते हैं, दो या तीन आइटम ज़रूर देंगे, या तो स्किन होगी या इमोट होगी या दोनों होंगे। और रॉकी पेट तो होगा ही गाइस। इसकी एबिलिटी मैंने आपको बताई थी, ये जो भी यार एक्टिव स्किल का कैरेक्टर होता है उसकी जो रिकवरी टाइम होता है, यानी कि उसका जो रीलोडिंग टाइम होता है स्किल का, वो कम कर देता है। काफ़ी अच्छा पेट है और ये काफ़ी यूज़ भी आने वाला है टूर्नामेंट्स वगैरह में भी, और ये हमें काफ़ी जल्द टॉपअप इवेंट में देखने को मिल सकता है। जो दूसरा रिवॉर्ड गाइस हमें देखने को मिल सकता है आने वाले टॉपअप इवेंट में, वो होगा एक्सएम एट का ब्लूप्रिंट गाइस। हर ब्लूप्रिंट आता है इंक्यूबेटर का टॉपअप इवेंट के अंदर, और या लास्ट से ही पहले दे देते हैं उसको, या तो 50% ऑफ के बाद दे देते हैं या पहले दे देते हैं, जो भी है, लेकिन इसका आना आना कंफर्म होता ही होता है। तो ये ब्लूप्रिंट गाइस हमें देखने को मिल सकता है आने वाले नेक्स्ट टॉपअप इवेंट में, और अगर नेक्स्ट में नहीं आता तो उसके बाद आ जाएगा, बट आना पक्का है यार, इसके खत्म होने से पहले ये एक ना एक बार टॉपअप इवेंट में ज़रूर हमें देखने को मिलेगा guys. Guys call back event भी हमें काफ़ी जल्द देखने को मिल सकता है, अगर ये booyah day के टाइम पे नहीं आता। इंडोनेशिया में गाइस ये booyah day के टाइम पे आया है, booyah event के अंदर ही आया है, इंडिया में अभी तक तो नहीं आया, देखते हैं आता है कि नहीं यार, अभी कोई भी लीक हमें इसका नहीं मिला इंडिया की तरफ से, लेकिन हाँ इंडोनेशिया में आया तो इधर भी आ सकता है। और इस कॉल बैक इवेंट में गाइस इंडोनेशिया में बीस हज़ार डायमंड दे रहे हैं वहाँ पे एक क्रेट के अंदर, वो लकी विनर्स को ही मिलेगा गाइज। और उसके साथ गाइज आपको अलग अलग रिवॉर्ड भी उसमें देखने को मिले हैं, अलग रिवॉर्ड्स काफ़ी टट्टी हैं, बट ये जो डायमंड है गाइज ये अगर जिसको मिल गया उसकी तो चांदी चांदी है। बीस हज़ार डायमंड यार बहुत होते हैं, एक महीने आराम से चल जाएगा आपका खर्चा पानी। तो ये गाइस हमें देखने को मिल सकता है आने वाला कॉल बैक इवेंट, या तो booyah day के टाइम पे, और अगर booyah day के टाइम पे नहीं आता तो हैलोवीन के टाइम पे आ जाएगा, क्योंकि कॉल बैक इवेंट यार हर बड़े इवेंट में हमें देखने को मिलता ही मिलता है, चाहे वो मनी हीस्ट हो चाहे वो एनिवर्सरी हो, यार हर इवेंट में देखने को मिलता है। तो इस बार भी यार अगर नहीं आता है booyah day के टाइम पे तो हमें हैलोवीन के टाइम पे देखने को मिल जाएगा guys. Guys free fire continental series नाम का एक इवेंट हमें काफ़ी जल्द देखने को मिलने वाला है, और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कोई इवेंट नहीं है, ये एक टूर्नामेंट है और टूर्नामेंट से रिलेटेड ये इवेंट छोटा सा एक दे देंगे। और इसके अंदर गाइस इसी थीम पे बेस्ड FFCS की थीम पे बेस्ड हमें ये दोनों मेल और फीमेल के ट्रेंडी यूथोपिया नाम के बंडल देखने को मिल सकते हैं। ये कौन से इवेंट में आएंगे, आपको फ्री मिलेंगे, मिशन कंप्लीट करके मिलेंगे, वेब इवेंट में मिलेंगे, एक्सचेंज करने में मिलेंगे, मुझे नहीं पता अभी, ना ही मैं आपको गलत इन्फॉर्मेशन दूंगा। जो पता होता है यार वो मैं बता देता हूँ, जो नहीं पता उसके लिए यार आपको गलत तो नहीं बता सकते, जो पता था मैंने आपको बता दिया। ये दोनों बंडल ज़रूर आने वाले हैं, FFCS की थीम पे बेस्ड रहेंगे। इनके साथ गाइस कार वगैरह की स्किन भी आएगी, तो मैं आपको कल दिखा दूंगा। काफ़ी कुछ है यार इनका आइटम, वो मैं आपको कल की वीडियो में गाइस दिखा दूंगा। इससे रिलेटेड जितने भी आइटम है उनके बारे में आपको कल बता दूंगा। और हाँ गाइस 25 अक्टूबर इसकी डेट बताई गई है, तो देखते हैं यार FFCS event हमारा कब स्टार्ट होता है। FFCS जो एक सीरीज़ होने वाली है, एशिया की जितनी भी कंट्रीज होंगी गाइस वो सब क्लैश करेंगी एक ही गेम के अंदर, मतलब एक टूर्नामेंट होने वाला है। इसमें एशिया की जितनी कंट्रीज है जहाँ पे free fire चलता है उनकी टीमें आएंगी और बैटल करेंगी गाइस। तो ऐसा करके हमें FFCS का एक बड़ा सा टूर्नामेंट देखने को मिलने वाला है। कॉन्टिनेंटल टूर्नामेंट होगा तो काफ़ी बड़ी स्टेज पे होने वाला। देखते हैं इंडिया इसमें कैसा परफॉर्म कर दिया। बाकी यार दुआ तो यही करेंगे कि इंडियंस जो है वहाँ पे कुछ ना कुछ यार ऐसा करके ही आए जिससे यार हमारी कंट्री का नाम हो। बाकी आगे देख लेते हैं guys lucky draw 3.0 event को। Lucky draw 3.0 event guys एक वर्जन है lucky draw 2.0 इवेंट का और लकी ड्रॉ इवेंट का। तो लकी ड्रॉ जो 3.0 इवेंट है गाइस वो पिछले जितने भी लकी ड्रॉ इवेंट थे उनसे काफ़ी अलग होने वाला है। तो इस इवेंट में क्या करना होता था गाइज आपको बता देते हैं। तीन कार्ड गाइज आपको दिए जाते थे हर मैच के बाद। तीनों में से एक ना एक कार्ड के पीछे यार स्टार टोकन होता था, कभी कभी दो के पीछे भी होता था। तो आपको यार एक फ्लिप मिलती थी बिल्कुल फ्री की, और जो बाकी की दूसरी और तीसरी फ्लिप थी वो आप डायमंड खर्च करके यार फ्लिप कर सकते थे कार्ड को। तो जो स्टार टोकन होता था गाइज उसका क्या काम होता था, वो गाइज एक्सचेंज करने में हेल्प करता था। यानी कि जो रिवॉर्ड्स थे हमारे, क्रिमिनल बंडल हो गया, टुक टुक की स्किन हो गई, लेजेंडरी, या फिर हमारे कार्ड्स वगैरह हो गए, बाउंटी के कार्ड्स या जो भी था, वो सब गाइज आप इससे एक्सचेंज कर सकते थे। और हाँ, ये जो स्टार टोकन थे अभी भी मेरे पास काफ़ी पड़े हुए हैं, लेकिन वेस्ट हो गए क्योंकि उस टाइम मुझे नॉलेज नहीं थी इतनी इस इवेंट की। लेकिन अगर ये दोबारा आता है तो आपको यार नॉलेज होनी चाहिए, इसलिए मैंने बता दिया। और हाँ गाइस, ब्राज़ील के सर्वर में ये इवेंट कंफर्म हो चुका है। ऐसे एक यूट्यूबर ने हमें बताया, मैं ऐसी हवा में नहीं फेंक रहा, तो उस यूट्यूबर ने यार बताया कि ये इवेंट कंफर्म हो चुका है और ये इवेंट वहाँ पर काफ़ी जल्द देखने को मिल जाएगा क्योंकि इसकी डिमांड काफ़ी हाई है वहाँ पर। इंडिया में क्या ये इवेंट देखने को मिलता है कि नहीं अभी मुझे नहीं पता, लेकिन देखते हैं फिलहाल इंडिया वाले यार इसको लाते हैं कि नहीं। अगर बाहर आ जाता है तो यहाँ भी डिमांड बढ़ेगी ऑफकोर्स, अगर हर यूट्यूबर्स को दिखाता है तो। फिलहाल तो मेरे अलावा यार बहुत ही कम यूट्यूबर्स ने इसे दिखाया क्योंकि अभी कंफर्म नहीं था, बट मैंने भी आपको बताया था कंफर्म नहीं है। अब भी गाइस ये वहाँ पे कंफर्म हो गया है, इसीलिए मैंने आपको दिखा दिया। काफ़ी जल्द हमें देखने को मिल सकता है। और इसमें आपको क्रिमिनल बंडल मिलेगा या फिर कोई और बंडल आपको दे दिया जाएगा free fire की तरफ से। अगर बंडल भी नहीं होता तो आपको कोई अच्छा सा रिवॉर्ड इसके पीछे ज़रूर मिल जाएगा। अब गाइस काफ़ी लोग पूछेंगे कि हमें कब तक देखने को मिलेगा इवेंट, तो मैं बता दूँ जब तक इंडिया में कंफर्म नहीं होता गाइस तब तक इसे बताना इम्पॉसिबल है। लेकिन हाँ एक चीज़ है, अगर ये किसी भी सर्वर में आता है गाइस और चार पाँच महीने के अंदर अंदर हमें देखने को मिल जाता है तो ऑफकोर्स यार यहाँ पे भी उसको देख के डिमांड बढ़ेगी। और अगर डिमांड बढ़ती है गाइस, सब कुछ डिमांड पे डिपेंड करता है, अगर यहाँ पे डिमांड बढ़ती है तो यहाँ पे भी गरेना वाले इसे इंडिया में लॉन्च कर देंगे इस नए event lucky draw three point O को, जिसमें आपको क्रिमिनल का बंडल या कोई भी आइटम रेयर वाला बिल्कुल फ्री का मिल सकता है। बता दूं गाइस आपको booyah day की एक हैट आपको देखने को मिल जाएगी बहुत जल्द। अब ये वेब इवेंट में आएगी या फिर आपको फ्री देखने को मिलेगी, ये कहना काफ़ी मुश्किल है क्योंकि अभी free fire ने इसके बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन ये आपको आइटम देखने को बहुत जल्द मिलने वाले हैं। और हाँ गाइज ये जो मेल और फीमेल की हैट है इसमें इफेक्ट्स भी आपको देखने को मिलेगा। ये आपको गाइज अक्टूबर के लास्ट में या फिर अक्टूबर के नवंबर के स्टार्टिंग में आपको देखने को मिल जाएगी। और ये booyah day की थीम पे बेस्ड है तो booyah event के ही टाइम पे ऑफकोर्स हमें देखने को मिल जाएंगी। गाइस काफ़ी जल्द हमें गेम के अंदर ब्लू फ्लेम AK देखने को मिलने वाली है और इसका जो टोकन यूज़ होने वाला है इवॉल्व करने के लिए वो होगा गाइस ड्रैगन स्केल टोकन। ये आपको लॉगिन करने पे मिल रहा है और अभी तीन टोकन गाइस आपको मिलने वाले हैं पर डे के हिसाब से, ऐसा मुझे लगता है। पच्चीस से लेकर एक नवंबर के बीच में गाइस आपको डेली लॉगिन करना पड़ेगा और डेली लॉगिन करने पे आपको यहाँ पे तीन तीन टोकन रेड वाले मिलते जाएंगे, रेड वाले ड्रैगन स्केल टोकन। अगर आपको गाइस ज़्यादा जल्दी हो तो आप इसे स्टोर से भी खरीद पाओगे। तो ये गन भी हमें काफ़ी जल्द देखने को मिलेगी। इसकी जो प्राइमरी स्किन होगी यानी लेवल वन की ए के होगी, वो गाइस हमें किसी भी वेब इवेंट में देखने को मिल सकती है। वेब इवेंट गाइस कोई भी हो सकता है, फेरिट व्हील भी हो सकता है, कोई भी इवेंट हो सकता है। तो उसमें आपको ए के की प्राइमरी स्किन मिलेगी यानी लेवल वन की स्किन मिलेगी ड्रैगन ए के की। और उसके बाद गाइस जो हमारी ब्लू फ्लेम ए के होगी उसको आप इवॉल्व कर पाओगे इन स्टोन्स को यूज़ करके, ये ड्रैगन स्केल टोकन्स को यूज़ करके। और इवॉल्व करने के बाद गाइस आपकी जो ए के होगी वो लेवल एट की हो जाएगी। और लेवल एट पे यार मैक्स मतलब रेट ऑफ फायर डबल, साथ में डैमेज एक, भाई साहब मत पूछो यार क्या ये परफॉर्म करने वाली है ए के, ये तो यार सब जानते हो। और ए के यार बेस्ट ए के होने वाली है अब तक की। तो 25 अक्टूबर के बाद गाइस हमें ये एक एक स्किन देखने को मिल जाएगी। और पॉसिबिलिटी यही है कि 25 के बाद जो हमारे ड्रैगन स्किल टोकन है उन्हीं के साथ हमें प्राइमरी स्किन भी मिल जाए, यानी जो लेवल वन की एक एक स्किन है वो भी मिल जाए। तो अब गाइस आपको बता देते हैं टाइटन स्कार के इंक्यूबेटर के बारे में कब तक हमें दोबारा देखने को मिल सकता है, इसकी डेट वगैरह क्या होगी सब बताते हैं। लेकिन अगर आपने यहाँ तक देखा है और सब्सक्राइब नहीं किया गाइस तो बहुत ही अनफेयर बात है, बहुत ही गलत बात है, आपको भी मालूम है यार। तो अभी जाओ सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को अगर आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं हो तो, और Casual gaming फैमिली के अंदर आओ, सब्सक्राइब करके गाइस कर देना बेल आइकन को प्रेस ताकि आपको सब्सक्राइब करना वेस्ट ना हो। और इसके साथ गाइस एक लाइक भी चिपका देना जाके, कोई कंजूसी नहीं, कोई आलस नहीं गाइस, फटाफट से जाओ और लाइक और सब्सक्राइब कर दो। साथ में गाइस आप कमेंट करके बताना आपको ये एक है कैसी लगी और free fire को इसे फ्री देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, मतलब इसकी जो रियलिटी है वो ज़्यादा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, ये भी कमेंट करके बता देना। और हाँ गाइस एक चीज़ और है, टाइटन स्कार का कल गिव अवे हो रहा है, इसको नहीं पता, कल गिव अवे होगा, लाइव स्ट्रीम होगी, टाइम मैं आपको कल कम्युनिटी करके बता दूंगा या कल की वीडियो में सुबह सुबह आपको बता दूंगा। तो टाइटन स्कार हमें कब और कैसे यार गेम के अंदर देखने को मिल सकती है मैं आपको बता देता हूँ बिल्कुल स्पेसिफिक रीजन के साथ, और इसके पीछे का लॉजिक गाइस आपको समझना पड़ेगा, तो ध्यान से सुनना। यूनिकॉर्न एक गाइस हमारी आई थी डेढ़ साल पहले, डेढ़ साल के बाद free fire ने उसे रीजनल बैटल में दिया और तीस दिन के लिए यार ये लोग दे रहे थे। रीजनल बैटल खत्म होते ही यार जो एक हमारी थी वो हमें मिली तीस दिन के लिए। उसके बाद गाइस जैसे ही वो टाइम पीरियड खत्म हुआ उसके बाद free fire वालों ने उसे इंक्यूबेटर के अंदर दे दिया। Same to same titan scar के साथ भी वैसे ही हो सकता है गाइज। ये हमारी एक साल पहले आई थी, यानी यूनिकॉर्न एके के बाद ही आई थी, तो यूनिकॉर्न एके उससे ज़्यादा रेयर हुई। जब वो गन दे सकते हैं गरेना वाले तो ये वाली क्यों नहीं दे सकते। तो ये अभी एक साल पहले आई थी, यूनिकॉर्न एके डेढ़ साल पहले आई थी, वो हमें डेढ़ साल बाद देखने को मिली, यानी एक साल छः महीने बाद हमें देखने को मिली। तो ये टाइटन स्कार गाइज अभी जस्ट एक साल पहले आई थी, इसका मतलब हमें पाँच से छः महीना गाइज वेट करना पड़ेगा। रीजनल बैटल में ये गन आ चुकी है, एके को हमें दे दिया गया था रीजनल बैटल के बाद, तो टाइटन स्कार को भी free fire वाले गरेना वाले रीजनल बैटल के बाद दे सकते हैं इंक्यूबेटर के अंदर। अब ये लोग देख रहे होंगे कि जो कोड बट रहे हैं उनकी डिमांड कितनी है, साठ साठ हज़ार की वॉचिंग गाइज एक बंदे की आ रही है, मतलब किसी भी बंदे को रैंडम बता रहा हूँ मैं, इतनी वॉचिंग आ रही है।
और जो कोड हैं वो सिर्फ दस हैं, पाँच हैं, ऐसे करके कोड बढ़ रहे हैं। तो ये सब यार होता है, डिमांड बहुत है, free fire ने गरेना ने देख लिया, तो इसका मतलब ये है गाइस अब ये लोग इंक्यूबेटर के अंदर से देंगे ही देंगे, क्योंकि इनकी काफ़ी कमाई होगी इससे और होनी भी चाहिए गाइस। और हाँ, एक चीज़ और बता दूँ मैं, जो पोकर एम पी फोर्टी थी हमारी, उसके बारे में भी काफ़ी लोग पूछ रहे थे, तो वो मैं आपको कल की वीडियो में भी बता दूंगा गाइज, लेकिन अभी मैं बता दूं, हमारी आई थी पोकर एम पी फोर्टी छः से सात महीना पहले, I think आठ महीना हो गया, तो आप समझ जाओ यार कितनी देर बाद वो आ जाएगी। और पोकर एम पी फोर्टी गाइज एक बार अगर रीजनल बैटल में दे दी गई ना, तो फिर आप समझ जाना कि ये भी हमारा इंक्यूबेटर में आने वाला है काफ़ी जल्द। लेकिन फिलहाल जहाँ तक बात है टाइटन स्कार की, पाँच से छः महीने के अंदर अंदर हो सकता है यार अगले ही महीने free fire वाले से रीजनल बैटल के बाद हमें इंक्यूबेटर के अंदर दे दें और टाइटन स्कार आपको देखने को मिल जाए। तो जिसको अभी कोड वगैरह नहीं मिला है, जिसको टाइटन स्कार जीतने का आप चांस चाहिए गाइस, कल की गिव अवे में जरूर पार्टिसिपेट करना गाइस और अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देना, और बिल्कुल फेयर गिव अवे होने वाला है, तो घबराने की कोई भी बात नहीं है। आज के लिए बस इतना ही। सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर देना ताकि कल गिव अवे की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आ जाए। Take care guys, bye bye, मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.